नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। यूपी पीसीएस 2020 का जो prelims होने वाला है 11 october 2020 को, उसकी ये पूरी रणनीति है। लास्ट के 50 दिनों में कैसे कैसे क्या क्या चीजें, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या क्या है, किन किन टॉपिक्स को बहुत ज्यादा फोकस करके पढ़ डाला जाए कि prelims में सिलेक्शन हो जाए, ये सारी बातें इसमें बताई गई है। दो दिन लिया है मैंने पूरा और मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स की लिस्टिंग भी दे रहा हूं यहाँ पे और सारी चीजें बता रहा हूं कि कैसे कर सकते हैं आप। फ्री वाले जो हमारे स्टूडेंट हैं उनके लिए भी और पेड ग्रुप वालों के लिए ये मेनली वीडियो बनाया गया है। लेकिन अगर आप लोग चाहें पेड ग्रुप ना, पेड ग्रुप में बिना एडमिशन लेते हुए भी सारी रणनीति PLAYLIST के वीडियो, फ्री वीडियो देख के प्लस फ्री वाला TELEGRAM फॉलो करके फ्री की इमेजेस देख के भी पूरी की पूरी तैयारी कर सकते हैं। बीईओ में हमने फ्री की जो है पूरी पिक्स दी थी कई सारी, लगातार पांच दिन की पिक्स में 20 से ज्यादा क्वेश्चन आ गए थे। अगर आप हमारे साथ हैं, स्टडी फॉर civil services में हैं, अगर आप साथ में स्टडी फॉर civil services से किसी भी तरह से जुड़े हुए हैं, हमारा फ्री वाला TELEGRAM जरूर ज्वाइन कर लीजिए, यहां पे YouTube में जरूर जो है सब्सक्राइब कर लीजिए और जो लगातार आपको दिया जाए जो PLAYLIST है वो वाला फॉलो कर लीजिए, फ्री वाली TEST SERIES की PLAYLIST वो फॉलो कर लीजिए। पेड ग्रुप वालों को पूरा मैं बताने जा रहा हूं कैसे कैसे क्या क्या करना है। आठ से दस घंटे देने पड़ेंगे, गुर्दा छीलना पड़ेगा, तभी यहां पे प्री में सिलेक्शन हो सकता है। सीटें बहुत कम है, कंपटीशन बहुत ज्यादा है, ठीक है। और आपकी हार और जीत में ही हमारी हार और जीत है, इसलिए आपके साथ मिलकर लड़ेंगे और जीत के दिखाएंगे। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद। चलिए देखिए इसको पूरा, चलिए इसमें डिटेल में पूरा देख लेते हैं कैसे कैसे क्या क्या करना है। 20 अगस्त 2020 का ये कंप्लीट पेड ग्रुप हमारा चालू हुआ है, क्रैश कोर्स है ये 50 डेज का। जिन लोगों ने भी ये क्रैश कोर्स ज्वाइन किया है, एक बात यहाँ ध्यान रखिए कि आपको पढ़ाई करनी पड़ेगी आठ से दस घंटे डेली, ठीक है। आपको डेली जैसा यहाँ पे बताया जा रहा है वैसा ही यहाँ पे करना पड़ेगा, ठीक है। सारी चीज मैं बताऊंगा, पूरा वीडियो लास्ट तक ध्यान से देखिएगा। जो लोग पेड ग्रुप नहीं भी हमारा ज्वाइन कर पाते हैं, मैं क्योंकि सारे वीडियो अपने फ्री करता हूं, स्टडी फॉर civil services के सारे वीडियो फ्री थे, फ्री हैं, फ्री रहेंगे, चाहे वो टोटल वीडियो हो जो थ्योरी के कॉन्सेप्ट के हो, चाहे वो TEST SERIES के वीडियो हो और चाहे वो स्ट्रेटजी की कोई भी वीडियो, सारे वीडियो फ्री रखते हैं हम, ठीक है। आप लोग पूरा देखिएगा, लास्ट तक देखिएगा, फिर कोई कंफ्यूजन हो तब बताइएगा। यहाँ पे सिर्फ मैंने यहाँ पे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीजें ली हैं कि कैसे कैसे क्या क्या चीजों पे ज्यादा फोकस करना है। अब ऐसे तो इतना बड़ा सिलेबस है, बहुत ज्यादा ब्रॉड सिलेबस है और इसको करने के लिए कम से कम पांच महीने का, चार महीने का टाइम होता है, लेकिन यहाँ पे पचास दिनों में कैसे करना है, इसीलिए आपको फोकस बढ़ाना पड़ेगा और प्लस क्या पढ़ना है से ज्यादा जरूरी है, क्या नहीं पढ़ना है, वो सारी बातें यहाँ पे बताई गई हैं। ध्यान से सुनिएगा, एक एक करके चालू करते हैं पूरा, ठीक है। सबसे पहली बात तो ये कि ये 20 अगस्त 2020 से चालू हो रहा है, लेकिन हम लोग जो है हमेशा कभी भी ग्रुप चालू करते हैं उसमें रात में ही चालू करते हैं, यानी कि इक्कीस से चालू हो रहा है कुल मिला के। ये 11 अक्टूबर को आपका प्री है, टाइम जो है एग्जाम टाइम पर होगा। प्लीज इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन मत पूछिएगा, ये वाले एग्जाम पोस्टपोन नहीं करा सकता है यूपी पीसीएस के कोई भी। अभी बीओ का आपने देख लिया, बीएड का देख लिया, और बीएड हालाँकि यूपी पीसीएस नहीं कराता, लेकिन फिर भी एग्ज़ाम पोस्टपोन नहीं होगा, सिंपल बात यह है, ठीक है। तो इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन ना पूछेगा। एटलीस्ट आठ घंटे आपको पढ़ना पड़ेगा तभी ये वीडियो आप देखिए। अगर आपने आठ घंटे पढ़ लिया पूरा ध्यान से, जैसा मैंने बताया है वैसे ही पढ़ना है, जो बताया है जैसे बताया जा रहा है वैसे ही करना है। ज़्यादा ज्ञानी पीएचडी धारक वाले प्लीज़ दूर रहिए यहाँ पे। मैं बहुत ही जो है अज्ञानी टाइप का हूँ, मैं सिर्फ एक चीज़ पे अगर फोकस करता हूँ मैं उसी पे रहता हूँ। मुझे इतना ज्ञान नहीं कि मैं सारी चीज़ों का पूरा समंदर समेट लूँ, लेकिन अगर मेरा यहाँ पे फोकस है मैं इसी पे बस बात करूंगा, ठीक है। पचास दिन का टाइम प्लान है, पूरा फोकस यहाँ पे प्री पे रहेगा, मैं पहले ही क्लियर कर दे रहा हूँ यहाँ पे। तो यहाँ पे कोई मेन से रिलेटेड सवाल नहीं पूछेगा, ठीक है। प्री निकालना भी यूपी पीसीएस का बहुत टफ है, यकीन मानिए आप, जो लोग भी यूपी पीसीएस के एग्जाम दिए हुए हैं वो सारी बात जानते हैं, आप लोग खुद ही बताइएगा यूपी पीसीएस का एग्जाम निकालना क्या सरल है, ठीक है। तो पूरा फोकस यहाँ पे प्री पर रहेगा। पचास दिन अभी फोकस प्री पर रखिए। अगले साल इक्कीस जनवरी से एग्जाम है मेंस का, तो काफी टाइम आपके पास बचेगा नवंबर दिसंबर में, जनवरी में आप आराम से जो है, अगर आपने यहाँ पे चीजें जैसे बताई गई हैं वो कर ली तो आपका एक बेस मजबूत हो जाएगा, वही समरी वमरी मैं दे दूंगा यहाँ पे, फिर सिर्फ आंसर राइटिंग करके आप मेंस की तैयारी कर सकते हैं। खैर अभी हम लोग सिर्फ प्री पे फोकस करते हैं। देखिए एक चीज यह समझ लीजिए, बेसिक बुक्स वैसे तो पढ़नी चाहिए, बिल्कुल रिकमेंडेड होती हैं, क्योंकि मेंस की अंडरस्टैंडिंग अगर आपकी नहीं होगी तो प्री सिलेक्ट करके करोगे क्या, मेंस में तो वहां पे सिलेक्ट होना जरूरी है ना, क्योंकि पूरी स्टेज अगर आप प्री तो सिर्फ एलिमिनेशन राउंड है, ये तो सिर्फ आपका जो है मेंस में एंट्री का वो है, एक एग्जाम है छोटा सा, ठीक है, छोटा एग्जाम नहीं है, हालांकि कई बहुत ज्यादा बड़ा एग्जाम है ये, और सबसे ज्यादा छटनी यही हो जाती है, कई बार अच्छे लोगों की भी छटनी हो जाती है प्री के चक्कर में, क्योंकि वन थर्ड निगेटिव मार्किंग है, तो भी भैया ध्यान से रखना पड़ेगा, सब सब चीजें ध्यान रखनी पड़ेंगी। एलिमिनेशन मेथड, तुक्का कैसे लगाएं, स्मार्ट टेक्निक्स कैसे खेलें, ये सब चीजें आगे आने वाले वीडियोज में बताएंगे। अभी मैं ये सिर्फ स्ट्रेटेजी बता रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है। अब इसमें देखिए बेसिक बुक्स वैसे पढ़नी अच्छी है, अगर आपने पहले से पढ़ रखी तो बहुत बढ़िया बात है। सिर्फ हमारे नोट्स जो पीडीएफ में देने जा रहा हूँ, कंपाइलेशन देने जा रहा हूँ, TEST SERIES देने जा रहा हूँ, प्लस जो करंट अफेयर देने जा रहा हूँ, प्लस स्पेशल पीडीएफ दूंगा, कई सारी पिक्स शेयर करूंगा और डेली जो है क्लासेस फिर से चालू कर रहा हूँ। उतना पढ़ लोगे यार आप आराम से हो जाएगा, ठीक है। PLAYLIST आप देख लीजिएगा, जो भी लोग हैं आप पेड ग्रुप नहीं ज्वाइन कर सकते हैं, एक तो कंप्लीट PLAYLIST है UPPCS 2020 की और एक TEST SERIES की PLAYLIST है, वो दोनों जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, ठीक है। हाँ ठीक है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो ये बेसिक बुक्स नहीं हो सकती हैं, ये बिल्कुल सत्य है। तो आप क्या करेंगे, सिर्फ हमारी पीडीएफ पे फोकस करेंगे, ठीक है। और अगर आप 10 घंटे से ज़्यादा दे सकते हैं, मतलब आपने छुट्टी उट्टी ले रखी है, वर्क फ्रॉम होम करते हैं या किसी भी तरह से 10 घंटे ज़्यादा मैनेज करते हैं, तो एक बार रीडिंग जरूर मार लीजिएगा बेसिक बुक्स की। बेसिक बुक्स में क्या क्या है, NCERT है, NCERT में आपकी हो गई, अ, GEOGRAPHY में सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक वैसे रिकमेंडेड होती है, हिस्ट्री में ओल्ड NCERT रिकमेंडेड होती है, एंशिएंट की आपकी आर एस शर्मा की और मिडेवल की सतीश चंद्रा की, मॉडर्न की स्पेक्ट्रम। एक एक जो है रीडिंग रिकमेंडेड है और POLITY की ज़रूरत नहीं है, POLITY में Laxmikant आपको पढ़नी पड़ेगी, लेकिन अभी ये सब चीज़ें पूरी नहीं पढ़ी जा सकती हैं, ये बिल्कुल सत्य है, जो रियलिस्टिक है वही सब चीज़ें बताऊंगा मैं, कोई ऐसी इधर उधर की बात नहीं करूंगा। पेड ग्रुप में आए तो पीडीएफ पढ़नी पड़ेगी, सिंपल बात यह है। पीडीएफ कौन कौन सी होती है हमारी? एक होती है कंपाइलेशन, जो पूरे फैक्ट का कलेक्शन होता है, ठीक है, फैक्ट होते हैं उसमें, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं, प्लस मोस्ट रिलेवेंट फैक्ट होते हैं सारी स्टैंडर्ड बुक्स के, जो कि एग्जाम में आने की बहुत ज्यादा संभावनाएं होती हैं। समरी पीडीएफ पढ़नी पड़ेंगी, बिल्कुल पढ़नी पड़ेंगी, और इसके अलावा भी मैं कुछ फ्री पिक्स दूंगा, कुछ अपडेट दूंगा अपनी तरफ से, वो भी पढ़नी पड़ेंगी, ठीक है। वो हम लगातार अपने फ्री वाले TELEGRAM में डाल रहे हैं, उसकी पीडीएफ बना के पेड ग्रुप में मिलती रहेगी, ठीक है। current affairs पढ़ना पड़ेगा, सिर्फ study for civil services TEST SERIES तो लगानी जरूरी है। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस करना बहुत जरूरी है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी लगाना जरूरी है, क्योंकि आजकल क्वेश्चन मिक्स करके पूछ रहे हैं, सीधा सिंपल नहीं पूछ रहे हैं। स्टैंडर्ड बुक्स के एमसीक्यू का हम देंगे आपको पीडीएफ, भैया वो भी पढ़नी पड़ेगी। उसके papa video हम रिलीज कर चुके हैं, आप ऑलरेडी देखिए जो भी लोग पेड ग्रुप में नहीं है। मिसलेनियस टॉपिक भैया इसको जरूर पढ़ लेना ध्यान से। सबसे पहले मैं मिसलेनियस टॉपिक्स पे ही फोकस करूंगा, और जो पेड ग्रुप में है और प्लस जो वीडियोज अभी मुझे देने हैं मिसलेनियस वाले ही वीडियो में दूंगा सबसे पहले, ठीक है। अब देखिए पेड ग्रुप में आए तो दो दो ग्रुप होते हैं हमारा, एक होता है मटेरियल ग्रुप, जो कि अभी आपको इसमें सिर्फ मटेरियल मिलेगा आपको, या तो पीडीएफ मिल जाएगी आपको सारी जितनी भी हमारी है मोस्ट इंपॉर्टेंट स्पेशल पीडीएफ, मेरे वॉइस मैसेजेस मिलेंगे टाइम टू टाइम, प्लस आपको अगर कोई ज़रूरी सूचना देनी होगी तो वो वहाँ मिलेगी पेड ग्रुप में, ठीक है। इसमें, इसमें आप जरूर ज्वाइन रहिएगा, इसमें आप कम्युनिकेशन नहीं कर सकते हैं, सिर्फ हमारी तरफ से आपको मैसेज जा सकता है बस। ये इसलिए है क्योंकि भसड़ ना हो, क्योंकि अगर आप भी मैसेज करेंगे तो फिर मटेरियल आप ढूंढेंगे कैसे, तो इसीलिए इसमें सिर्फ हमारा कम्युनिकेशन रहता है। आप लोगों की भी यहाँ पे इंक्वायरी के लिए, कोई डिस्कशन करने के लिए, कोई पॉइंट आपको डाउट है, वो सारी चीज़ों के लिए ये एक हमारा है डिस्कशन ग्रुप, और ये पूरा चलेगा सितंबर एंड तक, ठीक है, 30 सितंबर तक चलेगा पूरा। उसके बाद भी हम गाइड करते रहेंगे, वैसे कोई टेंशन नहीं। 11 अक्टूबर को एग्जाम है, लेकिन मैं चाहता हूँ कि लास्ट 7 दिन आप रिवीजन ही करें सिर्फ, ठीक है, और TEST SERIES लगाएं। तो 30 सितंबर तक ये ग्रुप चलेगा, सारे डाउट्स आप यहाँ पे क्लियर कर सकते हैं। इसको जब चाहें आप छोड़ सकते हैं, जब चाहें ज्वाइन कर सकते हैं। ये फैसिलिटी सिर्फ पेड ग्रुप के लिए है, ठीक। आप देखिए बेसिक बुक मैंने बताया था आपको कौन कौन सी, NCERT GEOGRAPHY, वैसे तो 6 से 12 होती है रिकमेंडेड, लेकिन एटलीस्ट आप 6 से लेकर 10 तक पढ़ डालिए। नहीं पढ़ पा रहे हैं कोई समस्या नहीं है, आप हमारी PLAYLIST देख डालना पूरी। PLAYLIST में पूरी 6 क्लास की बुक जो है मैंने 3 घंटे में कवर की है, 7 क्लास की भी 3-4 घंटे में कवर की है, 8 क्लास के भी ऐसे ही 4-5 घंटे में, ऐसे करके नौ नाइन्थ क्लास की भी 7-8 घंटे में। इनके क्लास वाइज मैं पापा रिलीज करने जा रहा हूँ। आप क्या करिएगा, 6 7 8 9 10 ये पूरा पढ़ लेना। इलेवेंथ की 2 बुक आती हैं, एक फंडामेंटल ऑफ फिजिकल GEOGRAPHY, एक इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट। एटलीस्ट ये वाली पढ़नी है आपको, इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट भैया पढ़नी पड़ेगी, प्लीज मेरा रिकमेंडेशन है, मान लीजिएगा मेरी बात इतना। और ये, ये बेसिक के लिए बहुत जरूरी है, ठीक है। बाकी बरनवाल वाला जो है वो देखना है वो तो बे। और बेसिक हिस्ट्री में कौन कौन सी होगी, एंशिएंट, मिडिवल, मॉडर्न, एक रीडिंग मार सकते हैं तो जरूर करिएगा प्लीज, और वरना फिर समरी तो पढ़नी है।
ठीक है? अगर आप, देखिए, अगर आपके पास बुक से जो है टाइम नहीं हो पा रहा है तो आप एटलीस्ट ये करिए कि papa video देख लीजिए। हिस्ट्री का एंशियंट मीडिएवल और मॉडर्न का papa video हमने बनवा रखा है स्टडी फॉर civil services की टीम ने बनाया हुआ है वो। आप उनको देख डालिए, भले ही स्पीड बढ़ा के देखिए। हर वीडियो की स्पीड का ऑप्शन होता है, आप देखेंगे जब आप ऐसे वीडियो खोलते हैं, इधर साइड में एक ऐसा जो है गोला सा बना रहता है, उसमें आप करेंगे तो वहाँ पे स्पीड आप बढ़ा बढ़ा घटा सकते हैं। तो स्पीड बढ़ा के आप उसको 1.5x करके देख लीजिएगा, ठीक है? उससे जो थोड़ी सी जो है आ, कैसे क्रोनोलॉजिकल हुआ है वो सब आपको समझ में आ जाएगा। इसका मैं एक हिस्ट्री का क्रोनोलॉजी वाला वीडियो ज़रूर दे दूँगा, आप प्लीज़ मुझे याद दिला दीजिएगा सात आठ दिन के अंदर, क्योंकि मुझे अभी अभी नेक्स्ट सात आठ दिन में काफ़ी सारे papa video रिलीज़ करने हैं इकोनॉमी के मिसलेनियस ये सब, ठीक है? तो ये सारी चीज़ें हैं और हिस्ट्री का क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर मैं वैसे बना के पेड ग्रुप में पीडीएफ तो मिली जाएगी, लेकिन इसका वीडियो भी बनाना ज़रूरी है, ठीक है? इकोनॉमी में बेसिक ज़्यादा आता नहीं है यूपीपीसीएस में आ, लेकिन फिर भी मैं इसका इकोनॉमी के दो papa video रिलीज़ होंगे। एक तो बेसिक इकोनॉमी क्लास नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक, ठीक है? और एक इकोनॉमी का फैक्चुअल papa video जो मैंने पिछली बार रिलीज़ किया था उसी का अपडेटेड फॉर्म। तो ये दोनों ज़रूर देख लीजिएगा, एटलीस्ट ये फैक्चुअल वाला ज़रूर देख लीजिएगा। भले ही आप यूपी पीसेस वाले चाहें तो ये नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक जो कॉन्सेप्चुअल वीडियो है वो आप जो है इसको स्किप कर सकते हैं। कुछ कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वो मैं पिक्स के माध्यम से बता दूँगा, टेंशन मत लीजिएगा, ठीक। ज़्यादातर इकोनॉमी में आता है फैक्ट, यानी कि करंट अफेयर आते हैं लेटेस्ट। इकोनॉमी में कहाँ से करंट अफेयर आएगा भैया? सिंपल सी बात है, बजट से आएगा, बजट इंडिया से आएगा, यूपी से आएगा, इकोनॉमिक सर्वे से आएगा। इन तीनों का एक बजट papa video मैंने बना के रखा हुआ है, पाँच छः घंटे का, इसको जरूर देख लीजिएगा प्लीज़। जितने भी वीडियो मैं यहाँ पे बता रहा हूँ ये सारे वीडियो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और जो आने वाले हैं वो आपको फ्री वाले TELEGRAM में मिलते रहेंगे। free TELEGRAM जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। देखिए दिखा देता हूँ, देखिए यहाँ पे अगर आप हमारे साथ रहेंगे, ये हमारा TELEGRAM है at the rate study for civil services. आप TELEGRAM को इंस्टॉल करिए और स्टडी फॉर civil services खोजिए, at the rate study for civil services खोजेंगे तो आपको मिल जाएगा ये, और उसको ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। ये हमारे सब्सक्राइबर आप देख सकते हैं, करीबन एक लाख चवालीस हज़ार हैं, तो देख लीजिएगा, ये चेक कर लीजिएगा इतने ही है कि नहीं, क्योंकि आजकल कई लोग हमारे नाम पे फर्जी नाम से स्टडी फॉर civil services का एस हटा के स्टडी फॉर सिविल सर्विस ऐसे करके कई सारे लोगों ने खोल रखे हैं, वो फर्जी हैं, सब फ्रॉड हैं। यही वाला ग्रुप ज्वाइन करना है या तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन से ज्वाइन करिएगा, ठीक है। चलिए आगे की बात करते हैं, फिर क्या क्या करना है इसमें। ये देखिए वीडियो पूरा ये मैं यहाँ पे जूम कर दे रहा हूँ, ठीक है। ये आप देख सकते हैं हिस्ट्री में ये तीन जो बुक हैं ये पढ़नी ज़रूरी है। वैसे एक बार कोशिश करिएगा रीडिंग मार पाए तो मारिएगा, वरना कम से कम जो पेड ग्रुप वाले हैं उनको मॉडर्न वाली जो हम समरी देंगे उसको ज़रूर बहुत ध्यान से पढ़ना पड़ेगा। उसके अलावा कुछ और लगा तो मैं फ्री में जो है या तो पिक दूँगा और पेड ग्रुप वालों को कुछ स्पेशल अलग से पीडीएफ दूँगा। इकोनॉमी का मैंने आपको बता ही दिया है। अब यहाँ समझते हैं कि भैया प्री में क्या क्या आता है और जीएस में जो है प्री में 2020 में क्या क्या आने की संभावना है सब टॉपिक वाइज। पहली बात तो ये कि प्री में दो पेपर होते हैं, paper one paper two. Paper two होता है सी सेट, सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स, सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट लाना है। अगर आप पेड ग्रुप में हैं तो आपको पूरा गाइड कर दिया जाएगा डिस्कशन ग्रुप में। मटेरियल देंगे, इंटरपर्सनल स्किल वाला नहीं देंगे। आपका इसमें क्या क्या आता है, रीजनिंग प्लस मैथ्स, इसके करीबन चालीस से पैंतालीस क्वेश्चन आते हैं। इंग्लिश के करीबन सोलह क्वेश्चन आते हैं, हिंदी के करीबन बीस क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, इस तरह से है। और ये इंटरपर्सनल स्किल के सोलह से बीस आते हैं। आप अगर निगेटिव मार्किंग वन थर्ड माने तब भी अगर आपका रीजनिंग मैथ्स हो अगर स्ट्रांग तो भी आप आराम से क्लियर कर सकते हैं, सिर्फ थर्टी थ्री परसेंट लाने हैं। या फिर इंग्लिश मीडियम होगा या फिर हिंदी मीडियम होगा, अरे कुछ तो होगा ना सही। इंग्लिश मीडियम या तो होंगे आप तो फिर इंग्लिश मीडियम वाले कर लेंगे और रीजनिंग मैथ्स वाले कर लेंगे, हिंदी मीडियम वाले होंगे तो हिंदी वाला कर लेंगे और थोड़ा हम रीजनिंग मैथ्स कर लीजिएगा। इसके लिए हमने सी सेट का papa video बना रखा है, आप चाहें तो देख लीजिएगा, वरना पेड ग्रुप वाले जो लोग हैं डिस्कशन में कोई भी यहाँ पे अपना डाउट पूछ सकते हैं, इंटरपर्सनल स्किल को छोड़ के वो हम नहीं कवर करेंगे क्योंकि उसमें फोकस करने से कोई मतलब नहीं है और उसमें बहुत ज़्यादा पद्दी हो जाएगी और जो है आउटपुट बहुत कम मिलेगा। फिर मेन जो है, ये मेन जो कट ऑफ वाला है वो है जीएस, दो सौ मार्क्स डेढ़ सौ क्वेश्चन, यही भैया सत्य है, यहीं से कट ऑफ जाएगा, इसी पे फोकस करना है। अब यहीं से देखते हैं कि कौन कौन से टॉपिक जो है ज्यादा फोकस करने हैं, ठीक। प्रायोरिटी किसको देनी है 2020 में, ये भैया समझ लो बहुत ध्यान से। यहां से मैं कई सारे टॉपिक की लिस्टिंग भी बताऊंगा। <coughs> डेढ़ सौ क्वेश्चन आएंगे, ठीक। सबसे ज्यादा क्वेश्चन आएंगे आपके करंट अफेयर से। हर बार का रोना यही है, हर बार का सत्य यही है। 25 से 30 क्वेश्चन आते ही आते हैं। इस बार क्योंकि यूपीपी से ज्यादा करंट पे फोकस कर रहा है, चाहे आप बीओ एग्जाम को देख लें, एसीएफ को देख लें, 2019 वाला देख लें, तो यहां से जो है आपको 30 से 32 35, यहाँ पे 40 ज्यादा लिख गया है, मिसप्रिंट हो गया ये, करीबन 30 से 32 35 यहाँ करंट आने की संभावना है। आप देखिए करंट एक्चुअली ऐसी चीज है कि करंट अपना खुद का करंट तो है ही, लेकिन वो साइंस को भी कवर कर लेता है। अब साइंस में मान लीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वाले कोई सवाल आ गए, लेटेस्ट कोविड वाले कोई सवाल आ गए, प्लाज्मा थेरेपी वाले कोई सवाल आ गए, कोई और रिलेटेड जो है इंपॉर्टेंट फैक्ट हो गया, तो वो भी इसमें आ जाता है, मर्ज हो जाता है। इकोनॉमी का ज्यादातर सब करंट से ही आता है। इकोनॉमी में चाहे बजट हो जाए, इकोनॉमिक सर्वे हो जाए, यूपी का बजट हो जाए, या फिर कोई और इकोनॉमिक डेटा हो जाए, इकोनॉमिक की कोई इंडेक्स हो गई, कोई रिपोर्ट हो गई, गवर्नमेंट समरी हो गई, गवर्नमेंट स्कीम हो गई, ये सारा कुछ जो है करंट में ही माना जाता है। इसलिए भैया करंट पे फोकस जरूर कर लेना, वरना यूपी पीसीएस आपके करंट लगा देगा। सिंपल बात यह है, ठीक। तीस से पैंतीस क्वेश्चन आने, आने की संभावना है पूरी की पूरी। ज्यादा टॉपिक ज्यादा इंपॉर्टेंट कहां पे आपको देना है, most important topics, index report बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं उसके देखिए हम लोगों ने papa video current affair का रिलीज कर दिया, लेकिन सेक्शन वाइज भी हम करेंगे।
सेक्शन वाइज पहले एक एक करके टॉपिक डालेंगे, पूरा एक एक साल की समरी का, और फिर उसका papa video बहुत छोटा हो जाएगा, पाँच छः सात घंटे का, वो हम फिर से डालेंगे। जो पिछली बार हम लोगों ने दिया था और जिससे डायरेक्टली पूरे करंट अफेयर में से नाइन्टी फाइव परसेंट उसी वीडियो से आए थे। पेपर में भी निकला था, याद है आपको? वो वाला, वैसा ही वीडियो फिर से रिलीज़ करेंगे। तो यहाँ पे इंपॉर्टेंट टॉपिक क्या क्या है? इंडेक्स और रिपोर्ट हो गए, ठीक है? दूसरा क्या क्या है? अभी लेटेस्ट में आपने देखा होगा कोविड से बहुत सारी मौतें हुई हैं। डेथ्स और ऑबिटरी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। प्लस जो पर्सन इन न्यूज़ है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये इस समय जो है यूपीपीसीएस का ट्रेंड है लेटेस्ट। ये आपको इस पर फोकस करना पड़ेगा। समिट में आप अगर जो है ये सिर्फ़ ये ये नहीं याद रखना है कि भैया ये होस्ट कहाँ पे की गई थी, थीम भी याद रखनी चाहिए, कोई टारगेट वहाँ पे किया गया है, कोई डिक्लेरेशन लिया गया है, ये सब कुछ देखना पड़ेगा, ठीक है। ये सारा जो है हमने करंट अफेयर में कवर कर रखा है। हमारा करंट अफेयर अगर आप पढ़ते हैं तो हमारे करंट अफेयर में पहले सेक्शन वाइज दिया होता है, उसमें पूरा ध्यान से लाइन टू लाइन पढ़ना होता है। फिर जो हमारे एमसीक्यूज होते हैं उसमें भी तीन तीन चार चार स्टेटमेंट होते हैं, वो वो भी ध्यान से पढ़ने होते हैं। कई बार आयोग क्या करता है, एक ही स्टेटमेंट से उठा के क्वेश्चन बना देता है, ठीक है। तो ये है चीज करंट अफेयर में, मतलब खुद का करंट है नेशनल, तो मैं टॉपिक बता रहा था आपको इंपॉर्टेंट, वो कौन कौन से हो गए, इंडेक्स रिपोर्ट हो गई, ठीक है, जो है अपॉइंटमेंट हो गया, पर्सन इन न्यूज हो गया, समिट हो गए, प्लस जो लेटेस्ट जो जीआई टैग हो जाता है, डिजास्टर वाला हो जाता है, ये सारी चीजें हैं। बाकी मैंने और आगे आगे जो है टॉपिक्स की लिस्टिंग कर रखी है, वो सब हम कराएँगे, ठीक है, टेंशन मत लीजिएगा। दूसरा भैया फोकस करना है आपको हिस्ट्री पे, 25 से 28 क्वेश्चन आएँगे यहाँ पे, ज्यादा फोकस करना है मॉडर्न पे। अगर पेड ग्रुप वाले जो है लास्ट में देख रहे हो ये वीडियो, तो कम से कम जो मॉडर्न की हमारी समरी भैया उसको रट लेना, चाट लेना, बिल्कुल बहुत ध्यान से कर लेना, ठीक है। बाकी आपको जो अभी सब्जेक्ट वाइज मैं बताऊँगा, अभी प्रायोरिटी बता रहा हूँ। सबसे पहले करंट को प्रायोरिटी देनी है, फिर हिस्ट्री को देनी है, फिर मिसलेनियस टॉपिक्स को देनी है। ये सबसे छोटा टॉपिक है और एक दो दिन के अंदर पूरा टॉपिक कवर करके 20 से 30 क्वेश्चन आएँगे, कोई संभावना यहाँ पे जो है इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, बल्कि कई अभी अगर आप लेटेस्ट ट्रेंड में देखें तो मुझे तो लगता है और इससे ज्यादा आएँगे, ठीक है। ये वाले टॉपिक भैया ध्यान से देख लेना। आईएसएफआर से अभी लेटेस्ट में कोई क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, इंडिया प्लस यूपी का बिल्कुल आएगा। ट्वेंटी लाइव स्टॉक से क्वेश्चन पूछा नहीं गया है, बिल्कुल आने की संभावना है। टाइगर जो है रिपोर्ट से नहीं आया है, उसमें आने की संभावना है। प्लस आपका जो लेटेस्ट और छोटी छोटी रिपोर्ट आती रहती है वो सब मैंने टॉपिक लिस्टिंग करके रखी है। इसका papa रिलीज करेंगे। फ्री जो स्टूडेंट हैं, जो लोग जो पेड ग्रुप नहीं ज्वाइन कर सकते हैं वो जरूर देख लीजिएगा। साइंस में नंबर फोर पे फोकस आना चाहिए। सबसे पहला करंट, फिर हिस्ट्री, फिर मिसलेनियस, फिर साइंस, फिर GORGRAPHY, फिर इकोनॉमी, ऐसे फोकस होना चाहिए। अगर आपको 105 का टारगेट रखना है यहाँ पे सिंपल, डेढ़ सौ क्वेश्चन में से तीन चार क्वेश्चन तो आयोग अपनी ही जो है प्रसाद चढ़ा लेता है, गलत कर देता है या फिर की गलत दे देता है। अपने पास एक सौ पैंतालीस छियालीस बचते हैं, उनमें से आपको 105 नेट में सही निकालने का टारगेट अगर आप रखेंगे तब जाके आप जो है 95 या 100 कर जो है सही कर पाएँगे, ठीक है। और कट ऑफ पिछली बार भी 94 के आसपास गया था क्वेश्चंस में अगर आप बात करें।
ठीक है, इस बार भी सीटें थोड़ी कम है, लेकिन फिर भी कट ऑफ, क्योंकि यूपी पीसीएस के पेपर का लेवल बहुत उच्च स्तर का होता जा रहा है, तो कट ऑफ यहाँ पे 95 के आसपास या 100 के आसपास ही रहना चाहिए क्वेश्चन, लेकिन हमारा टारगेट 105 का है, ठीक है, हमारा 105 करके आने हैं। तो प्रायोरिटी कैसे रखनी, current, history, miscellaneous science, geography, economy, फिर जो है यूपी जीके का भी ये बहुत छोटू सा टॉपिक है, ये UP GK, UP current affair मैंने papa video दे रखा है, एक वो देख डालो, आज ही दिया है, और एक यूपी जीके का papa video देख लो, दोनों देख लिए आप पूरा ही कवर हो गया, ठीक है। दो वीडियो, एक वीडियो है जो करंट अफेयर पापा वाला दो घंटे का, और ये जो है आपका जीके वाला करीबन बारह घंटे का है, बारह तेरह घंटे का है। पूरा जो है एक दिन बैठ जाओ खत्म, ये टॉपिक ही खत्म। इसमें चार से छह क्वेश्चन वैसे आते हैं, इस बार संभावना है कि ज्यादा आ सकता है, ठीक है। इसकी सारी पीडीएफ वीडीएफ ग्रुप में दे दी जाएगी। POLITY भी यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, POLITY के लिए मैं एक अलग से कंपाइलेशन बनवा रहा हूँ, वो आप जरूर जो है, मैं उसका वीडियो भी रिलीज करूंगा, वो जरूर देख लीजिएगा। वैसे POLITY का कंपाइलेशन papa video है हमारा, लेकिन आपको यहाँ पे मैं एक अलग से शॉर्ट नोट्स में दूंगा जिसमें लिस्टिंग्स होंगी पूरी। इस तरह से करना है, 105 क्वेश्चंस को टारगेट करना है माइनस मार्किंग के बाद। समझ रहे हैं प्रायोरिटी कहाँ पे देनी है। अगर आपको देखिए 105 लाने हैं तो करंट अगर आपके 30-32 आएगा, अगर आप ये पूरा हमारा स्टडी फॉर civil services जो दे रहा है उतना कर लो, आराम से पूरे आ जाएंगे। 30 अगर मान लीजिए 35, 34, 35 current affair आए, आप कम से कम पूरे मान लीजिए एक आध गलती भी हो गई, एक आध हमसे नहीं भी आया, तब भी आप 32 आप आराम से कर सकते हैं, 30 से 32। हिस्ट्री में जो हमने बताया है अगर आप उसी हिसाब से करेंगे, हमारी समरी papa video plus compilation आप देख लेंगे। <coughs> हिस्ट्री का कंपाइलेशन हम नया रिलीज करने जा रहे हैं, ध्यान रखिएगा, ये नया वाला कंपाइलेशन देखिएगा, ठीक है, उसमें ज्यादा फोकस है और वो ज्यादा अपडेटेड है, वो जरूर देखना है आपको। तो एक तो वो कंपाइलेशन और प्लस तीन एंशिएंट मिडिवल मॉडर्न वाले पापा, ठीक, ये और प्लस जो क्वेश्चंस है पंद्रह सौ पंद्रह सौ इंग्लिश हिंदी दोनों में, ये जरूर देख लेना। आराम से आप जो है अगर 25 से 28 क्वेश्चन आएंगे कम से कम 22-23 जरूर कराएंगे सही, क्योंकि इसमें एक आध क्वेश्चन ऐसे आते हैं जो कहीं बुक में नहीं होते हैं। तो मतलब क्योंकि आयोग ऐसा पेपर बनाता ही है कि आप चाहे जितने बड़े तोपची हो, लेकिन आयोग का ये रहता है कि डेढ़ सौ में से कम से कम पांच से दस क्वेश्चन ऐसे आएंगे जो किसी को जो पल्ले नहीं पड़ेंगे। आंसर की निकालते निकालते भी लोग परेशान हो जाएंगे, नहीं निकलेगी। वो ऐसा आयोग का है, ठीक है। आयोग अपना थोड़ा लेवल मेंटेन करके रखता है कि जो है, समझ रहे हैं आप बात ना, वो जानबूझ के करते हैं ऐसे, जो, जो भी हो, मतलब ऐसा है। अब वैसे भी कट ऑफ 95 के आसपास जा रहा है तो पूरा पे पूरा अगर डेढ़ सौ में डेढ़ सौ कर भी होगा तो क्या हो जाएगा, कट ऑफ क्लियर करना ज्यादा जरूरी है। तो यहाँ पे भी आप मान लो 22, ठीक है, तो आपके 55 हो गए। मिसलेनियस टॉपिक से 20 से 30 क्वेश्चन आने की संभावना है, इसका एक भी गलत मत करना प्लीज। और इसका हम जो पापा रिलीज करेंगे बस उसको चबा डालना, खा जाना, बिल्कुल पी जाना, वो वाला वीडियो अगर आपने देख लिया पूरा, उसमें से पूरे के पूरे फैक्ट सही करके आने हैं। तो यहाँ पे आपको 25 से 28 जरूर मानिए। तो आप ये देखिए 55 और 28 ये कितना हो गया, करीबन जो है 83 तो यहीं पहुंच गए हम। बाकी आपको साइंस कंपाइलेशन दी जाएगी, ठीक है, GEOGRAPHY दिया जाएगा, इकोनॉमी का पापा जो मैं वीडियो रिलीज करूंगा उससे कम से कम बारह क्वेश्चन आने की संभावना है। इतना भी कर लिया आपने 95 के आसपास आप कवर हो गए। प्लस मैंने बताया आपको यूपी जी के एक दिन बैठ के खत्म कर डालो सीधा। जी के पापा, करंट पापा, बस इतने में हो गया, ठीक है। POLITY लिस्टिंग जो मैं इसका वैसे मैंने बताया कि अगर आप सिर्फ PLAYLIST देख डालो हमारी तो बहुत ज्यादा मोर देन सफिशिएंट है, उसमें से पूरा आप आराम से हल कर लोगे, कैसा भी क्वेश्चन आ जाए सब दिया हुआ है उसमें। लेकिन मैं फिर भी इसको इंपॉर्टेंट, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को एक अलग से मैं रिलीज कर रहूंगा। पेड ग्रुप में पीडीएफ मिलेगी और उसका मैं वीडियो बनाऊंगा अलग से, पूरी लिस्टिंग वाला, ठीक है। तो आर्टिकल हो गई, इसमें सब मैं बताऊंगा अभी सब्जेक्ट में। इस तरह से आप पूरा कट ऑफ क्लियर कर सकते हैं। चलिए आगे देखते हैं, आप सब्जेक्ट वाइज देख लेते हैं कैसे क्या करना है, ठीक है। सब्जेक्ट वाइज भैया ऐसा है कि करंट अफेयर आपको डेली एक घंटा पढ़ना पड़ेगा। पेड ग्रुप में जो लोग आए उनको अभी एक इनिशियल पीडीएफ दी गई है जो कि कहां से कहां तक है, जुलाई 2020 से लेके सितंबर 2019 तक का, ठीक है। पहले तो उस पीडीएफ को ध्यान से पढ़नी है, डेली एक घंटा देना है आपको। डेली वाला करंट अफेयर आप चाहें तो स्किप कर सकते हैं, कोई जरूरत नहीं है उसकी इस समय। जितना है जो पीडीएफ दी गई है, पहली बात तो पीडीएफ करना है, ठीक है। उसके बाद अभी अगस्त की रिलीज होगी और सितंबर की रिलीज होगी, ये दोनों जरूर देख लेना। इसके अलावा मैं जो टॉपिक वाइज सेक्शन वाइज बनाऊंगा उसकी भी पीडीएफ दूंगा, वो टेबुलर फॉर्म में दूंगा, एक्सेल वाली फॉर्म में दूंगा, तो वो रिवीजन वही जो पढ़ चुके हैं उसका रिवीजन हो जाएगा उससे। प्लस मुझे और इंपॉर्टेंट लगी तो मैं कुछ पिक्स दूंगा। बस जो यहाँ पे मैं देता जाऊं आपको पेड ग्रुप में, वो आप पढ़ते जाइएगा। फ्री वाले सारे वीडियो फ्री रहेंगे, आप उतना देख लेंगे, आराम से पूरा करके आएंगे। ज्यादा फोकस कहाँ पे करंट पे करना है भैया, डेट कई लोग पूछते हैं, 30 सितंबर 2020 से लेके 1 जनवरी 2020 तक बहुत ज्यादा फोकस होना चाहिए। लेकिन क्योंकि बीच में 3-4 महीने कोविड रहा है तो जनवरी, फरवरी और मार्च ये 3 महीने ज्यादा फोकस, फिर जुलाई अगस्त, इन इन छह पांच महीनों पे बहुत ज्यादा फोकस होना चाहिए। और टोटल 1 जनवरी से लेकर सितंबर तक फोकस होना चाहिए, ठीक है। और दिसंबर 2019 से लेकर सितंबर 2019 तक एक रीडिंग मान लीजिएगा। मतलब अगर आपने हमारा करंट अफेयर papa video देख लिया या पीडीएफ पढ़ ली, उसके अलावा जो सेक्शन वाइज हम देंगे वो देख डालिएगा, अभी वो आएगा सेक्शन वाइज वाला, और अगस्त और सितंबर, ठीक है, और प्लस हमारी फ्री पिक्स। आराम से करंट अफेयर का एक भी क्वेश्चन नहीं छोड़ेंगे। सिर्फ स्टडी फॉर civil services को फॉलो करिएगा। इसमें यूपी पीसीएस ही हमारा मेन फोकस रहता है। कहीं और से अगर आप देखते हैं तो बिल्कुल देखते रहिए, आपकी मर्जी है। मैं अपनी स्ट्रेटेजी बता रहा हूं, और इसमें ऐसा नहीं कि हम स्टडी फॉर civil services की स्ट्रेटेजी इसीलिए उसको कह रहे हैं। मैं दावा करता हूं कि अगर हमारा करंट अफेयर आपने पढ़ लिया यूपी पीसीएस के किसी भी एग्जाम में, आप एटलीस्ट 95% जो है करेक्ट करके आएंगे अगर आपने सही से पढ़ा है। करंट अफेयर के टॉपिक मैं बता चुका हूं, index, report, appointment, death, summit, sports, book, person in news, ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। बाकी मैं और देता रहूंगा, जो है जीआई टैग हो गया, डिजास्टर हो गया, ये सब चीजें, ठीक, ये सब मैंने बता दिया आपको। तो आपको ये करना है। और सोर्स सिर्फ स्टडी फॉर civil services का papa video, पीडीएफ और फ्री की जो हम पिक्स देंगे अपने TELEGRAM चैनल में मैंने आपको दिखाया, सेक्शन वाइज आएगा अभी। और करंट अफेयर की TEST SERIES भी है, 6 TEST SERIES है हमारे टेस्ट, कुछ और सरप्राइज होंगे वो भी आप लगा लीजिएगा, वीडियो फ्री रहेगा सबका। हिस्ट्री में डेली 1.5 घंटा देना है भैया, साफ बात, ज्यादा फोकस करना है और मॉडर्न पे करना क्या है ये समझो आपको भैया।
<coughs> बेसिक बुक्स मैंने आपको बताया था कि अगर आप पढ़ पाओ तो पढ़ लेना, लेकिन मैं इस स्ट्रेटेजी में शामिल नहीं कर रहा हूँ। आपको क्या करना है, एंशिएंट की जो है हमारी समरी पढ़िए, उसका papa video देखिए। मीडिएवल की समरी पढ़िए, उसका papa video देखिए। मॉडर्न की समरी पढ़िए, उसका papa video देखिए। ये एक बार जल्दी से कर लीजिए, ठीक है। आप papa video देख के स्पीड बढ़ा के कर सकते हैं। अगर papa video नहीं भी देखना है कोई बात नहीं, सिर्फ जो है पीडीएफ पढ़ डालिए एंशिएंट मीडिएवल मॉडर्न की, ठीक है, इतने में भी हो जाएगा। और प्लस आपको सबसे ज्यादा क्या फोकस करना है, मॉडर्न की समरी। भैया इसको रट लेना, चबा लेना। अगर आप, मेरा तो ये कहना है कि एंशिएंट से मीडिएवल से मॉडर्न जाए, लेकिन आपको लगता है अगर तो कि भैया जो है आपके पास और कम टाइम है, तो भैया ये वाली जरूर कर लेना। कम से कम आधे क्वेश्चन हिस्ट्री के आप बना के आओगे। 28 क्वेश्चन अगर आए तो आपके कम से कम 14-15 सही हो जाएंगे, ठीक है, ये जरूर कर लेना। इसके अलावा प्रैक्टिस के लिए हमने 1500 क्वेश्चन इधर दिए हैं हिस्ट्री के, और प्लस 1000 और दिए हैं, तो 2500 क्वेश्चन की प्रैक्टिस करनी है आपको। आपको ये सब करने के बाद पेड ग्रुप वालों को बता रहा हूँ, कंपाइलेशन पीडीएफ है हमारी, वो पीडीएफ पढ़ लेना बस। जो लोग नहीं है पेड ग्रुप में उनके लिए नया हिस्ट्री का कंपाइलेशन papa video Hindi medium में और इंग्लिश मीडियम में सारे वीडियो बन चुके हैं, उसका papa video रिलीज हो जाएगा एक दो दिन में, आप वो देख लीजिएगा। फ्री इमेजेस हम लगातार देते रहेंगे आ, सारे, मैं मतलब डे वाइज जो है रिवीजन कराता जाऊंगा। जो फ्री वाला हमारा TELEGRAM है उसमें मैं अनाउंस करता जाऊंगा कि क्या क्या रिवीजन हो रहा है, ठीक है। वो वाला अगर आप फ्री इमेजेस देखते रहें तो बहुत बढ़िया है। पेड ग्रुप वालों से भी रिक्वेस्ट है कि आप फ्री इमेजेस भी वहां पे देख लीजिएगा। वैसे मैं उसकी पीडीएफ बना के दे दूंगा पेड ग्रुप में, लेकिन चाहे तो एक एक पिक वहां पे आएगी तो उससे आप रिवीजन कर सकते हैं, ठीक है। इस तरह से करना है, प्रैक्टिस करनी है यहाँ पे। मिसलेनियस भैया बहुत छोटा टॉपिक है और बहुत ज़्यादा किफ़ायती है, इसको प्लीज़ मिस मत करना। एक या दो दिन में पूरा रटा जा सकता है। मिसलेनियस टॉपिक नोट कर लो कौन कौन से हैं। मिसलेनियस टॉपिक है आपका 2011 का सेंसस और प्लस अर्बनाइजेशन जो हमारा है, इसका दोनों का वीडियो एक मैंने बना रखा है दो घंटे का, वही देख लेना। पेड को फॉलो को पीडीएफ मिल जाएगी। प्लस मैंने इसका पिक्स में रिवीजन करा दिया है, ठीक। मिनरल जी की आएगी, प्रोडक्शन प्लस रिजर्व आता है मिनरल का, एग्रीकल्चर में सिर्फ प्रोडक्शन आता है। चार पांच फैक्ट बस इसमें चेंज है, एग्रीकल्चर में टोटल मिला के और मिनरल में एक दो, ठीक है। कोई इसमें ज़्यादा अपडेट है ही नहीं, जो पुराना वाला वीडियो है वही देख लीजिएगा। मैं इसकी पिक्स के माध्यम से पूरा एक्सेल में मैं एक्सेल में बना रहा हूँ, और मिनरल का और एग्रीकल्चर का पूरा एक ही एक पिक में सारे मिनरल और एग्रीकल्चर को इतना शॉर्ट कर दूंगा मैं, इसीलिए मैं इसमें लगा हूं। बस आप पिक देखते रहिएगा, पेड ग्रुप वालों को मिल जाएगी, ठीक है। आईएसएफआर भैया इसको ध्यान से कर लेना, यूपी की और इंडिया की दोनों की। टाइगर रिपोर्ट जो है ये सब अभी लेटेस्ट आई थी इसलिए जरूरी है। इन्वायरमेंट के नंबर्स, कितने नेशनल पार्क हैं, wild life sanctuary, tiger reserve, biosphere reserve, जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट, इसमें से यूपी में कौन कौन से हैं, जैसे सात रामसर साइट है, ये सब चीजें ये मैं पिक्स के माध्यम से रिवीजन करा चुका हूं, आपको यहाँ पे फोकस करना है। मिसलेनियस पापा में मैं सब कर दूंगा इसीलिए, ठीक है। यूपी में क्या क्या है ये आपको इंपॉर्टेंट है। और फिर जो है ये, ये वाला जो ये जो इन्वायरमेंट नंबर है वो यूपी में क्या क्या है, इसमें कितने टाइगर रिजर्व हैं, ये सब की मैंने एक पिक बनाई थी, याद है आपको।
फिर वो ट्वेंटी लाइव स्टॉक सेंसस, इसमें से कोई क्वेश्चन नहीं आया है अभी तक किसी एग्जाम में, इसमें आने की बहुत संभावना है। List of institute headquarter chairman हम ये अपडेट करके दे चुके हैं ऑलरेडी। एग्रीकल्चर जीके का भी हम दे चुके हैं, क्रॉप डिसीजेज, वैरायटी, कलर्स, ये सब हम अलग अलग वीडियो के फॉर्म में दे चुके हैं। इसका पापा आएगा सब उसी में हो जाएगा, ठीक है। पीडीएफ इसको ही आपको पेड ग्रुप में मिल जाएगी। साइंस में आपको डेली 40 मिनट देने हैं। कंपाइलेशन जो है आपको NCERT का papa video यहाँ पे देखना है और कंपाइलेशन प्लस NCERT का। एक NCERT का हमारा बड़े papa video है, आप अगर के पास टाइम मिले आपको तो जरूर देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें दी हुई हैं। और या फिर हमारा जो है कंपाइलेशन वाला पीडीएफ जरूर पढ़ लीजिएगा। इसकी कंपाइलेशन वैसे हमने पुरानी वाली है, papa video आप चाहें तो देख सकते हैं, थोड़ा बहुत इसमें अपडेट है, वो वो वाला अगर हो पाया तो हम दे देंगे, वरना पीडीएफ इसकी सिर्फ पेड ग्रुप में मिलेगी, ठीक है। पुराना papa video है कंपाइलेशन वाला, वो भी वैसे देख सकते हैं, ज़्यादा कुछ अपडेट नहीं है, थोड़ा बहुत अपडेट है, ठीक। तो पेड ग्रुप में आपको क्या करना है, कंपाइलेशन की पीडीएफ और NCERT समरी की दोनों की पीडीएफ मिल जाएगी, आप इसको डेली एक घंटे में देख डालिए। बाकी फ्री पिक्स मिलेंगी। साइंस के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक इसलिए ज़्यादा जरूरी है क्योंकि कोविड चल रहा है, जैसे ब्लड से रिलेटेड हो गए, डिसीजेज से रिलेटेड हो गए, न्यूट्रिशन से रिलेटेड हो गए, प्लाज्मा थेरेपी से रिलेटेड हो गए, कोविड में किसने क्या खोला, कौन सा हॉस्पिटल, ये सब चीज़ें समझ रहे हो, जो फैक्ट है ज़्यादातर करंट अफेयर का पार्ट है, इसलिए वो ऑलरेडी करंट में कवर हो जाएगा। इकोनॉमिक के लिए ज़्यादा बेसिक आता नहीं है, ज़्यादा इसमें फोकस है फैक्ट का, डेली चालीस मिनट पढ़ना पड़ेगा। दो papa video में रिलीज करूंगा, दोनों देख डालोगे अगर आप तो इकोनॉमी का एक भी क्वेश्चन गलत नहीं हो सकता है, ठीक है। दोनों देख डालना ध्यान से। पेड ग्रुप में जो पीडीएफ मिले वो पढ़ लेना बस। इकोनॉमिक समरी, इकोनॉमिक पापा जो है फैक्ट, इन ये प्लस आपका करंट और ये सब जो है गवर्नमेंट स्कीम, ठीक है। ज़्यादा फोकस फैक्ट में ही करना है। बजट, इकोनॉमिक सर्वे और यूपी बजट का मैंने एक papa video बना रखा है पाँच एक घंटे का, उसको देख डालो, सारे फैक्ट कवर हो गए, ठीक है। बाकी इकोनॉमिक papa video का जो फैक्चुअल papa video है वो मैंने पहले बनाया था हालांकि, लेकिन उसमें कुछ परसेंट जो है फैक्ट अपडेट हुए हैं, तीन चार परसेंट, मैं उसको फिर से बना रहा हूँ, इसलिए वो देख डालना। और इकोनॉमी की जो समरी है नाइन से लेकर ट्वेल्थ तक वो भी मैं बना रहा हूँ, वो आपको मिल जाएगी, मतलब सितंबर के फर्स्ट वीक तक दोनों मिल जाएगा ऑलमोस्ट, ठीक। GEOGRAPHY में डेली एक घंटा करना है। और यहाँ पे देखिए क्या है, मैंने बताया आपको NCERT फोकस करना जरूरी है, सिक्स से लेकर टेंथ तक, और इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट इलेवंथ वाला, ये बेसिक है। उसके बाद आप बरनवाल की भैया जो है पीडीएफ पढ़ डालो, जो समरी वाली है उतने में हो जाएगा, ठीक है। जो लोग पेड ग्रुप में नहीं है उनको भी मैंने बता चुका हूँ, बरनवाल का papa video है, आप उसको देख डालो, NCERT की PLAYLIST देख डालो, ठीक है। इस हिसाब से पढ़ना है, ठीक है, समझ रहे हैं। अभी मैं क्लास वाइज पापा रिलीज करना है मुझे, तो इस तरह से आपको करना है। GEOGRAPHY, GEOGRAPHY में क्या क्या आता है वही सब भैया, कौन सा सिटी किस रिवर पे जो है बसा है, <coughs> फिर उसके बाद कौन सा डिजर्ट किस किस देशों में फैला है, कौन सा पेनिनसुला किस किस देशों में फैला है, कोल्ड और जो है वार्म करंट कौन सा जो है होता है, वो पहचानने को आता है कई बार। ठीक है, कौन सी रिवर कहाँ पे है, कौन सी रिवर जो है यूरोप की बड़ी है, एशिया की बड़ी है, प्लस जो कॉन्टिनेंट वाइज फैक्ट है, ठीक है, ये सारी चीज़ें आती हैं आपकी। प्लस वोल्केनो कौन सा कहाँ पे लोकेटेड है, माउंटेन कौन सा कहाँ पे लोकेटेड है, ये सब हमने दिया हुआ है बरनवाल में। बरनवाल वाला अगर आप पढ़ते हैं तो आप वहीं से पढ़ लीजिए, वरना हमारी जो समरी पीडीएफ है वो पढ़ डालना, लिस्टिंग रट डालोगे हो जाएगा इसमें से, ठीक है। प्रैक्टिस करने के लिए हमने NCERT के 500 क्वेश्चन दिए हैं आपको सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक, वो papa video देख डालना, पीडीएफ पेड को में मिल जाएगी। और बरनवाल के 890 क्वेश्चन है, अभी इसकी सिर्फ पीडीएफ अवेलेबल है, इसका papa video बहुत जल्द रिलीज करेंगे, ठीक है, बहुत जल्द रिलीज होने वाला है, वो आप papa video जरूर देख डालिएगा, ठीक। इन्वायरमेंट में सिर्फ हमारी कंपाइलेशन सफिशिएंट है, मोर देन सफिशिएंट है, तीस मिनट का है, ज़्यादातर फैक्ट पे फोकस रहता है यहाँ पे। बहुत ही जो है बिरला है कि एक आध क्वेश्चन कोई कॉन्सेप्ट वाला पूछ ले तो उस एक क्वेश्चन के लिए पूरा शंकर आईएएस का papa video देखना मेरे हिसाब से जो है यहाँ पे बुद्धिमानी नहीं होगी। मैं इसलिए शंकर आईएएस का papa video यहाँ पे रिलीज जो है रिकमेंड नहीं करूँगा अभी, लेकिन आप इकोनॉमी का हमारा सॉरी इन्वायरमेंट का कंपाइलेशन जरूर पढ़ लीजिएगा। फ्री वाला उसका papa video वैसे तो पहले से है अपडेटेड, उसको अपडेट करके अगर पॉसिबल हुआ तो जरूर करवा दूंगा, लेकिन पेड ग्रुप में पीडीएफ दी गई है, ठीक है। उसके बाद आप देखें POLITY में सिर्फ आप PLAYLIST पढ़ने बहुत है, ठीक, उतना एक घंटा आप देख डालो तो बहुत हो जाएगा, पूरी POLITY कवर हो जाएगी उसमें, ठीक है। और पेड वालों को समरी दी जाएगी, अभी कंपाइलेशन मिलेगी पाँच सितंबर तक, इस हिसाब से करना है। अब देखिए POLITY में क्या क्या इंपॉर्टेंट होता है ये भी समझ लो। POLITY में पहले जो है borrowed features of Indian constitution, ठीक है, लिस्टिंग हो गई, कौन किसको ओथ दिलाता है, कौन किसको रिजाइन करता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स एक से लेकर इक्यावन तक, प्लस उसके अलावा जो कैग है और जो है अटॉर्नी जनरल है, ये सब जो मोस्ट इंपॉर्टेंट वाले हैं, जो Laxmikant में लिस्टिंग दी गई है। मोस्ट इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट कौन कौन से हैं, मोस्ट जो, जो टोटल शेड्यूल्स की लिस्टिंग जो है, टोटल कॉन्स्टिट्यूशन में पार्ट कौन सा किससे रिलेटेड है, ये सारी चीज़ें जो है, प्लस Laxmikant में जो लिस्टिंग है, मैं इसके लिए बना रहा हूँ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स का। वैसे तो हमारा POLITY का कंपाइलेशन का papa video है, लेकिन टॉपिक्स की लिस्टिंग को करते हुए ये वाला मैं एक अलग से दूंगा, ठीक है। इसकी पीडीएफ तो हालांकि पेड को में पाँच सितंबर से पहले ही मिल जाएगी। इस तरह से करना है आपको। और कोई भी चीज़ अगर आप यहाँ पे पढ़ रहे हैं, जो भी पेड ग्रुप वाले लोग हैं भैया, आपको डेली आप ये समझ लीजिए आठ से दस घंटे का यहाँ पे देना ही देना है। सिंपल बात यह है कि आप हमारी पीडीएफ जितनी दी जा रही है उनको पढ़ना चालू करिए। एक चीज़, कुछ टिप्स है मेरी तरफ से यहाँ पे आप लोगों के लिए कि पहली बात तो ये कि डेली आपको आठ से दस घंटे पढ़ना है। दूसरी बात ये कि सब्जेक्ट मोनोटोनस मत पढ़ना है कि POLITY एक दिन लेके बैठे हो कि आज हम जो है POLITY की Laxmikant खत्म ही करके उठेंगे, ऐसा मत करिएगा, दिमाग जाम हो जाता है और वो चीज़ें लॉन्ग लास्टिंग नहीं रहती हैं। कोशिश ये करिएगा डेली सारे सब्जेक्ट पढ़ेंगे आप, ठीक है। current affair भले ही आप लास्ट के लिए छोड़ दीजिए अगर आपको ऐसा लगता है, current affair लास्ट के लिए छोड़ दीजिए, मिसलेनियस लास्ट के लिए छोड़ दीजिए, लेकिन फिर प्रेशर आ जाएगा तो एक बार एटलीस्ट current affair और मिसलेनियस पढ़ लेना, फिर रिवीजन कर लास्ट के लिए छोड़ देना।
ठीक। लेकिन बाकी सब्जेक्ट जैसे हिस्ट्री हो गया, POLITY हो गया, GEOGRAPHY हो गया, ये तीन सब्जेक्ट और प्लस साइंस हो गया यहाँ पे भैया, ये चार सब्जेक्ट आपको डेली पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। इन्वायरमेंट का तो चलो छोटा कंपाइलेशन है हमारा, आप वो लास्ट में आराम से एक जो है हफ्ते के अंदर कर सकते हैं, डेली भी अगर आपने दस पंद्रह पंद्रह पेज पढ़े तो हो जाएगा। इकोनॉमी के लिए क्या है, इकोनॉमी के लिए मैं वैसे papa video रिलीज करूंगा। आपको जब पेड ग्रुप में पीडीएफ दी जाएगी तो आप तो पीडीएफ से पढ़ सकते हैं पूरा, सारा कुछ पीडीएफ में बता दिया जाएगा। लेकिन मैं रिकमेंडेड यही रिकमेंड यही करूंगा कि इकोनॉमी के लिए आप हम जो करंट का फैक्ट वाला papa video आएगा उसको एक बार उसको वीडियो को भी देख डालना। कई बार मैं पीडीएफ तो पूरी बना देता हूँ यहाँ पे हमारी टीम, लेकिन कई बार मुझे जो प्रीवियस ईयर का जो एक्सपीरियंस है उससे मैं कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बता देता हूँ। तो इकोनॉमी का papa video आपको दोनों एक बार देख लेना, वैसे फैक्ट वाला जरूर देख लेना, भले आप NCERT 9 से लेकर 12 तक वो मत देखो, ठीक है। इस तरह से पढ़ना है डेली, मैंने जैसे जैसे बताया वैसे वैसे पढ़ना है। सब्जेक्ट वाइज अगर आप ब्रेकेज कर लो, यहाँ पे लिख लो सारे सब्जेक्ट, ये हिस्ट्री हो गया, POLITY हो गया, GEOGRAPHY हो गया, इकोनॉमी हो गया, साइंस हो गया, इन्वायरमेंट हो गया, करंट हो गया, ठीक है, और मिसलेनियस हो गया। तो कैसे कैसे डेली पढ़ना है आप ये समझ लीजिए। यहाँ पे हिस्ट्री आपको एक डेढ़ घंटा देना है डेली, POLITY आप 40 मिनट से एक घंटा आपको डेली देना है, GEOGRAPHY आपको एक घंटा देना पड़ेगा। कैसे क्या पढ़ना है मैं बता चुका हूँ। इकोनॉमी के लिए आप अगर चाहें तो सिर्फ वो papa video वाला एक दो दिन देख के देख डालिएगा पूरा एक साथ, ठीक है, उस तरह से हो सकता है वो। साइंस के लिए डेली आपको 40 मिनट से एक घंटा देना पड़ेगा। इन्वायरमेंट के लिए डेली आपको 20 से 30 मिनट देने पड़ेंगे। बाकी जो इन्वायरमेंट में भी फैक्ट ही पूछते हैं ज़्यादातर, तो मैं इसके नंबर्स की पिक्स मैं ऑलरेडी कई सारी दे चुका हूँ, आप उतनी भी देख लोगे तो काफ़ी है। current affairs के लिए मैंने आपको बताया कि अभी जो आपको दिया गया है पेड ग्रुप में वो तो पढ़ ही डालो, ठीक है, और डेली वाली आप स्किप कर सकते हो बिल्कुल। लेकिन जो अभी अगस्त की आएगी मंथली और सितंबर की आएगी वो, और प्लस जो सेक्शन वाइज आएगा ये जरूर देख लेना, और प्लस मैं कुछ पिक्स दूंगा वो, और TEST SERIES जो 6 दिए ये लगाने पड़ेंगे, ठीक है। और इसके बाद अगर आप देखेंगे मिसलेनियस का, ये आप एक दो दिन लगा के पूरा पढ़ सकते हैं, इस तरह से पढ़ना है। ये पूरा मैं एक टेंटेटिव शेड्यूल बता रहा हूँ, इसको मैं टाइम बाउंड नहीं कर सकता हूँ क्योंकि हमारे जो लोग हैं पेड ग्रुप में वर्किंग वाले लोग हैं, कोई दिन में जॉब करता है, कोई रात में करता है, कोई दोपहर में करता है, कोई शाम को करता है, तो सब लोग अपने अपने टाइम के हिसाब से इस तरह से पढ़ेंगे डेली, ठीक है। ये है पूरा टाइम शेड्यूल, ठीक, ऐसे पढ़ना है, सब्जेक्ट को मिक्स कर करके पढ़ना है। हिस्ट्री, POLITY, GEOGRAPHY, साइंस, ये डेली पढ़ने हैं, समझ रहे हैं बात आप। साइंस बहुत जरूरी है, इसमें बेसिक भी आता है और लेटेस्ट current affairs आने की ज़्यादा संभावना है। POLITY वाले में आ, आप जो है अगर मान लीजिए डेली नहीं पढ़ पा रहे हैं तो मैं जो एक कंपाइलेशन वाली पीडीएफ दूंगा अभी लेट अभी अपडेट करा के, वो जरूर पढ़ लेना भैया ध्यान से, उसको रट लेना। हिस्ट्री में जो बताया है कि 3 समरी और प्लस कंपाइलेशन, इसको बहुत ध्यान से रट लेना, बहुत ज़्यादा ध्यान से रट लेना, प्रैक्टिस कर लेना ढाई हज़ार क्वेश्चन की।
ठीक है? POLITY के लिए 500 क्वेश्चन देंगे, उसकी प्रैक्टिस करिएगा आप। GEOGRAPHY के लिए 1400 क्वेश्चन देंगे, उसकी प्रैक्टिस करेंगे आप। इकोनॉमी के लिए भी हम क्वेश्चन देंगे, NCERT 9 से लेकर 12 तक बेसिक जो बुक्स है, अगर आप उसका papa video देख लेंगे तो बहुत बढ़िया बात है, वरना ज़्यादा बेसिक से आता नहीं है, लेकिन कई बार एक आध क्वेश्चन आ ही जाता है, तो आप चाहें तो देख लीजिएगा, उसके हम लोग TEST SERIES कर वो क्वेश्चन देंगे 200। साइंस का मैंने आपको बता ही दिया है, कंपाइलेशन पढ़ना है प्लस आपको पीडीएफ पढ़ना है। इन्वायरमेंट की सिर्फ कंपाइलेशन पढ़नी है, करंट की जो हमने पीडीएफ दी है प्लस और मिसलेनियस का जो papa video प्लस पीडीएफ देंगे, इस तरह से पढ़ना है। ठीक, ये कुछ टिप्स और हैं कि भैया TEST SERIES खूब लगानी पड़ेगी, एनालाइज करना पड़ेगा। बेसिक बुक्स इस समय नहीं हो सकती, उसके अलावा जो चीज़ें मैंने यहाँ पे बता दी हैं आपको, मिसलेनियस, करंट, देखिए ये ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा। टॉपिक मैंने बताया थे आपको ना क्या क्या चीज़ें हैं, तो टॉपिक में सबसे इंपॉर्टेंट पहले तो current affairs. आप अगर मैं हमारे से आपको नहीं विश्वास है तो आप जहां से भी पढ़िएगा, करंट कर जरूर लीजिएगा, लेकिन 30-35 आने की संभावना है क्वेश्चन यहाँ से। नंबर 2 टॉपिक हो गया आपका मिसलेनियस, करीबन 20 से 25 क्वेश्चन यहाँ पे आएंगे। सिर्फ मैं टॉपिक की बात कर रहा हूँ, वैसे सब्जेक्ट नंबर 2 पे मैंने क्या बताया था, हिस्ट्री, क्योंकि हिस्ट्री से 25 से 28 आते हैं। ये सबसे कम पढ़ के बता रहा हूं मैं, क्योंकि current affairs और मिसलेनियस अगर आपने सिर्फ इतना भी पढ़ लिया तो आप कम से कम 50-60 क्वेश्चन तो यहीं से बना लोगे 150 में से। और इसमें पढ़ने में बहुत कम टाइम लगता है। करंट और मिसलेनियस को कवर करने में आप कहीं से भी करो, हमारे से करो चाहे जहां से करो, आपको मैक्सिमम मैं समझता हूं कि आपको 7 से 10 दिन लगेंगे बस। 7 से 10 दिन में 50 से 60 क्वेश्चंस की तैयारी हो सकती है। ठीक है, उसके बाद अगर आप POLITY की लिस्टिंग पढ़ डालो जो मैंने अभी बताई है, सिर्फ उतनी लिस्टिंग पे पढ़ डालो तो आप POLITY के जितने क्वेश्चन आएंगे, 12-15 आएंगे, उसमें से कम से कम जो है 80% क्वेश्चन आप बना लोगे। 12-15 अगर क्वेश्चन आए तो आप 8-10 कर लोगे। ठीक, GEOGRAPHY की जो मैंने लिस्टिंग बताई है, जो बरनवाल वाला पापा देख लिया आपने, और NCERT का जो मैंने बताया क्लास 6 से लेकर 10 तक और 11 का इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट, ये दोनों भी papa video देख लिया और पीडीएफ पढ़ ली। इसके आप जितने भी क्वेश्चन आएंगे आप 80% बना लोगे। GEOGRAPHY के मान लीजिए 15, 16, 18 जितने भी आए आप 12 बना लोगे। इस तरह से अगर फोकस कर करके पढ़ोगे तो पूरा आप आराम से प्री क्लियर कर लोगे। आपको 150 में 150 करके नहीं आने ना आप कर पाओगे, चाहे जो भी कर लो, उल्टे खड़े होकर नाचने लगोगे तब भी 150 में 150 नहीं होंगे, क्योंकि आयोग करने ही नहीं देगा। 3-4 क्वेश्चन तो गई वैसे ही गलत कर देता है और 8-10 क्वेश्चन वो ऐसे ला देता है जो कोई ना कर पाए। सिंपल बात ये है। ठीक है, इस तरह से करना है। फ्री पिक्स में खूब रिवीजन कराएंगे और इतना कोशिश करेंगे कि पूरा का पूरा जो है पेपर उसमें से कवर हो जाए। मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स मैं लगातार देता रहूंगा। जो हमारी डे वाइज क्लासेस चलेंगी उनकी भी पीडीएफ पढ़नी है इनके साथ, आपको ध्यान रखिएगा ये सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेंगी। आप इसीलिए आए हैं। हमारी पहली शर्त यही थी पेड ग्रुप में आने से आपको कि आपको पढ़ाई डेली करनी पड़ेगी। कोई अगर डाउट होता है आप डिस्कशन ग्रुप में पूछिए।
ठीक है, ये सारी चीज़ें बता दी, फिर भी कोई डाउट हो तो आप वीडियो में पूछ सकते हैं, वरना जो है मेरा व्हाट्सएप नंबर है seven eight three eight six nine two six one eight, इस पर आप जो है मैसेज करके पूछ सकते हैं, कॉल मत करिएगा और मुझे वॉइस मैसेज मत भेजिएगा, मैं नहीं सुन पाऊँगा, आपको सिर्फ टाइप करके देना पड़ेगा, मैं उसमें रिप्लाई वॉइस में दे पाऊँगा। ठीक है, और अगर आप हमारे पेड ग्रुप में हैं तो डिस्कशन वाले ग्रुप में पूछिए, सब क्लियर कर देंगे। कोई कॉन्सेप्चुअल डाउट हो, फैक्चुअल डाउट हो, सब वहाँ पे क्लियर हो जाएगा, सारा गाइडेंस आपको मिलेगा। सिर्फ स्टडी रिलेटेड होना चाहिए, सिर्फ यूपीपीएससी 2020 के प्रीलिम से रिलेटेड होना चाहिए, और किसी एग्जाम का गाइडेंस उस डिस्कशन में नहीं दिया जाएगा। ठीक, पापा कौन कौन से देखने, मैंने आपको फिर से रिवीजन करा दूँ। हिस्ट्री के तीन पापा देखने हैं, एक तो बेसिक वाले और एक नया कंपाइलेशन वाला आने वाला है हिंदी मीडियम में और इंग्लिश मीडियम में, वो देख डालना भैया, चबा डालना उसको। GEOGRAPHY का भरने वाला आ चुका है हिंदी इंग्लिश दोनों का। NCERT क्लास वाइज हमको रिलीज करना है कम से कम सिक्स से लेकर टेन तक, और आपको क्लास इलेवन का इंडिया फिजिकल एनवायरनमेंट और जो टॉप फाइव हंड्रेड क्वेश्चन है सिक्स से लेकर ट्वेल्व तक की समरी के, ये देख डालना। इकोनॉमी के दो papa video आएंगे सितंबर के फर्स्ट वीक में, मेरा टारगेट है कि मैं ये दे दूंगा, ठीक है, उससे पहले ही दे दूंगा बल्कि। साइंस का आपको बता दिया है, कंपाइलेशन papa video है ऑलरेडी, वो देख डालिए। पेड ग्रुप वालों को उसकी अपडेटेड यहाँ पे कंपाइलेशन पीडीएफ मिलेगी, वो पढ़ डालिएगा। कोशिश करूंगा कि इस पर भी वीडियो बनवा दूँ अपडेटेड वाला। इन्वायरमेंट को शंकर है पापा मैं जो है यहाँ पे नहीं रिकमेंड करूंगा, एक आध क्वेश्चन इससे आ सकते हैं, लेकिन आपका टारगेट अभी होना चाहिए सिर्फ कट ऑफ क्लियर करना, आपको पूरा टॉप नहीं करना है वहाँ पे प्री में, सिर्फ कट ऑफ क्लियर करना है बस। तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। अगर आप बहुत पढ़ीस हैं, पहले सब कर चुके हैं, तो आप देख सकते हैं एक बार। अगर यूपीएससी की भी तैयारी कर रहे हैं तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। कंपाइलेशन वाला papa video पहले से पड़ा हुआ है, उसको अपडेट करके दे देंगे। करंट वाला पापा एक जो है टोटल करंट एक यूपी का रिलीज कर चुके हैं। इसके साथ मैंने आपको बताया अगस्त देखना है, सितंबर देखना है, इसके अलावा सेक्शन वाइज जो हम papa video देंगे वो देखना है, प्लस फ्री पिक्स देखते जाना है। TEST SERIES जो है इसका papa video देखेंगे, अगर बना पाए तो बना पाए देंगे, वरना पेड ग्रुप में तो मिलेगी। ये है TEST SERIES का कब क्या मिलेगा, देख सकते हैं आप। बाईस अगस्त से लेके पूरा लाइन अप किया है हमने ये छह अक्टूबर तक, लगातार टेस्ट है, लगातार टेस्ट किए हैं। देखिए टेस्ट तो भैया देना पड़ेगा, जो बात है, प्रैक्टिस खूब करनी पड़ेगी डेली की डेली। कोई भी अगर आपको TEST SERIES में कंफ्यूजन हो आप डिस्कशन वाले में पूछिए, सब यहाँ पे हमारी टीम इन्वॉल्व है। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद। मैंने, मुझे लगता है मैंने सारे क्वेश्चन के जवाब दे दिया है आपको। पूरा वीडियो अगर आप यहाँ तक सुन चुके हैं तो आपके सारे डाउट क्लियर हो चुके हैं। अब आप पेड ग्रुप में आए हैं तो सिर्फ जो है पीडीएफ आपको जैसे मिले आप पढ़ना चालू कर दीजिएगा। डेली शेड्यूल आपको खुद बनाना पड़ेगा। मैंने आपको बताया कि आठ से दस घंटे डेली देने हैं। हमारी <coughs> जितनी पीडीएफ है वो पढ़नी है भैया। अगर आपने जितनी पीडीएफ इसमें दी गई सारी पढ़ डाली, आप आराम से प्री सिलेक्ट हो जाओगे। इतना जो है मैं आपको जरूर बोल सकता हूँ। वादा लिख के जो है स्टाम्प पेपर पर नहीं दे, नहीं दे सकता हूँ, लेकिन पहले लोगों ने किया है, लोगों ने चालीस चालीस दिन पहले जो है करके सिर्फ हमारी पीडीएफ पे पूरा ट्रस्ट करके पूरे रट रट के गए हैं, लोगों के सिलेक्शन हुए हैं, वो अभी दो हज़ार उन्नीस का मेंस दे रहे हैं। ऑल द बेस्ट है, जय हिंद।